हेलो दोस्तो मैं हूँ रिशी के शुराब देख रहे हैं स्पोर्ट्स कॉप और आज इस वडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ IPL 2021 के मुकाबले की जो की खेला जाएगा Royal Challenges Bangalore vs. Rajasthan Royals के बीच में मुंबई के 1K Day Stadium के अंदर 22 April को शाम के 7.30 बजे से और इस मुकाबले का Live Telecast होने वाला Star Sports Network की उपर और अगर आप Fantasy Cricket खेलते हो तो आप मुझे टेलिग्राम पे जोईन करना बिल्कुल मत भूलियेगा वहां आपको IPL के सारे मुकाबलों की टीम मिलेगी उसके लावा पाकिस्तान vs. Zimbabwe, शलंका vs. बंगलदेश आपको सारी न्यूस मिलने वाली Fantasy की टेलिग्राम की उपर आपको सिफ सर्च करना है The Sports Cop वरना को description लिंक मिल जाएगा आप जल्दी से मेरे को जोईन कर लिजे टेलिग्राम की उपर और इस मुकाबली की Fantasy टीम आप बना सकते हो Fan2Play की उपर जहां पे आपको बहुत सारे benefit मिलने वाले हैं सबसे पहले आपको IPL के सारे मुकाबलों के अंदर free entry मिलेगी Fan2Play की उपर दूसरी बात आप यहाँ पे 2, 3 या 4 प्लेगर सी Challenge Fantasy खेल सकते हो और पैसा कमा सकते हो यह feature कहीं भी अवेलिबल नहीं होने वाला तीसरी बात आपको आपको first deposit की उपर 200% का cash bonus मिल रहा है और चौती बात यहाँ पे credit का कोई भी issue नहीं आता आप सारी प्लेज़ों टीम में रख सकते हो तो किस बात का wait कर रहे हो आपको description में link मिल जाएगा आपको refer code दिख रहा होगा screen के उपर इसको डालने से आपको free में bonus cash मिल जाएगा तो register करते हुए left option में आपको option आपको sign up code का वहाँ डाल के register कर लीजिए काफी छोटी है मैदान काफी जबरदस्ते बल्ले बाजी के लिए और due factory वज़े से टीमें toss जितके पहले gain बाजी करना चाहेगी इस मुकाबले के अंदर सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूँ Royal Challengers Bangalore के बारे में जो की अपने तीन में से बहुत ही कमाल की बल्ले बाजी करी है और AB Divillers ने भी खुटी class proof करी पिछले मुकाबले के अंदर Divillers का फॉर्म में राना RCB के लिए काफी कमाल की बात है लेकिन इन दोरों के अलावों को अच्छी बल्ले बाजी करनी पा रहा विराट कूली का फॉर्म काफी खराब चल रहा उमीद करते हैं कि वान खेड़े के मैदान पे अच्छी बल्ले बाजी करेंगे और देवदत पाडिकल सी उमीद होने वाली है विजह जारे ट्रॉफि में काफी कमाल के फॉर्म में थे देवदत पाडिकल भी अगर मैं बात कर लेता हूँ गेंबाजी के बारे में तो हर्शल पटेल ने बहुत ही कमाल की गेंबाजी करते हुए तीन मुकाबलों के अदर 9 विकेट निकाले हैं पटेल की डैथ पॉलिंग काफी शांदार है उसके लावा तो RCB की टीम काफी अच्छा क्रिकेट खिल रही है इंदी गेंबाज काफी शांदार फॉम है उसके लावा मैक्सवल और एभी ने काफी कमाल की बल्ले बाजी करी है अगर मैं बात करता हूँ बदलाओ के बारे में तो इस मुकाबल में डेनिल क्रिस्चन को मौका मिल सकता है क्रिस्चन इस मैदान पे अच्छी बल्ले बाजी कर सकते हैं उसके लावा वो अच्छी कासी गेंबाजी भी कर सकते हैं वो शाबाज एहमद को रिप्लेस कर सकते हैं शाबाज इस पिछपोते प्लेयर नहीं होने वाले तो RCB के लिए ओपन कर सकते हैं विराट के लिए देदत पडिकल नमबर तीम पर रजट पाटिदार नमबर चार पर ग्लैन मैक्स्वेल नमबर पांच पर ABD विलियर्स नमबर छै पर डेनिल क्रिश्चन फिर वाशिंटन सुंदर काईल जेमिसन, हर्शल पटेल युजवेंदर चहल और मौंबर सिराव जरूर से एक बहुत ही स्ट्रॉम टीम RCB की और लगाता चार मुकाबले जीतना चाहेगी ये टीम अब मैं आपसे बात करता हूँ राजिस्थान रॉयल्स के बारे में जो की अपने तीन में से दो मुकाबले हार चुका है और एक बहुत ही बड़ा मुकाबलों का राजिस्थान के लिए लियम लिविंग्स्टन भी टीम छोड़के जा चुके इंगलें ये अब राजिस्थान के पास के बड़ पांच ही ओवर्सीज फिर बचे है इस वज़े से काफी कम आप्शन है राजिस्थान के इस टीम के पास में जोस बटलर ने पिछले मुकाबलों में काफी अच्छी बल्ले बाजी करी उमीद करते हैं वो फॉर्म को कंटीन्यू करेंगे इस मुकाबले के अंदर संजू सेमसन ने पहले मुकाबले के अंदर सेंचूरी मारी लेकिन लागातार दो मुकाबले फ्लॉप हो चुके हैं सेमसन को कंसिस्टेंसी बनानी पड़ेगी और डेविड मिलर ने भी एक काफी अच्छी पारी खेली इस टीम के लिए लेकिन पिछले मुकाबले के अंदर फ्लॉप हो गया तो मिलर, सेंसन और बटलर ये तीनों बहुती बड़े बल्ले बाज हैं लेकिन बाकी बल्ले बाजी बहुत इन एक्सपिरेंस इस टीम के अंदर जो की सबसे बड़ी दिक्कत है बाकी बल्ले बाजी में कोई भी अच्छी बैटिंग करनी पार है राजिस्थान के लिए जो की बहुत बड़ी दिक्कत की बात है गेनबाजी में चेतम साकरिया ने काफी जबर्दस गेनबाजी करते वे 6 विकेट निकाले हैं साकरिया के लेफ्ट डाम पेस बॉलिंग काफी शांदार है उसके अलावा क्रिस मौरीस को भी 5 विकेट मिल चुके हैं इस टीम के लिए उमीद करते हैं दोनों वापस अच्छी गेनबाजी करेंगे जैदे वो नात का तो मुस्तफु जर्रह्मान को इप्रूफ करना पड़ेगा ये दोनों काफी ज़ादा रन खर्च कर रहे हैं तो राजस्तान की टीम की बॉलिंग फरी भी डिसेंट है लेकिन बल्लेबाजी में टीम को सुधार की जरूत करनी पड़ेगी तो रिपोर्ट्स के हिसाब से इस मुकाबले के अंदर राजस्तान की टीम दो बदलाव कर सकती है मिडल आउडर के अंदर महीपा लोम्रो का मौका मिल सकता है वो साइद मुस्तागली में भी काफी शांदार के लेते और यसस्वी जैस्वाल को इस मुकाबले के अंदर ओपन करने का मौका मिल सता है मनन वोरा की जगा पे तो राजस्तान के लिए ओपन कर सकते हैं जौस बटलो यसिस्वी जैसवाल नमबर तीन पर संजू सेमसन नमबर चार पर डेविड मिलर नमबर पांच पर महीपाल लॉम्रोर नमबर छै पर रियान पराग नमबर साथ पर राहू तेवतिया फिक्रिस मौरिस, जेदेव उनादकर मुस्तुफुजुर रह्मान और चेतन साकर ये टीम हो सी राजस्थान के इस मुकाबली के लिए आप कमेंट करके बताओं मुकाबला कौन जीतेगा वो टीम होगी राजस्थान, वो टीम होगी बैंगलो बताओं मुझे कमेंट करके और इस मुकाबली की फेंटेसी टीमा ने वाली इक्षिन की उपर तो दोनों टीमों को अगर कमपेर करते हैं तो ओवियस सी बात है RCB का पलटा भारी रहने वाला इस मुकाबली के अंदर वो बहुत ही स्क्राउम साइड है लेकिन वान केड़े पे टॉस एक बड़ा पाट प्ले करता है चेस करनेवल टीम को एडवांटेज जरूर से रहेगा तो उमीद करता हम वीडियो को पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद लाग बूसे कर दीजेगा सबस्क्राइब किया चनल को इस तरह वीडियो दिखने के लिए मुलाकात हुए अब सगले वीडियो में याद रखियेगा स्पोर्ट नहीं तो कुछ नहीं